किसन भाईयों संदक्षित खेती में जो खीरा है वो सबसे ज़्यादा आमदनी देने वाली फसल है और इसको हम साल में तीन बार बोसकते हैं संदक्षित संदचनाओं में एक बार आप जुलाई से स्टार्ट कर सकते हैं लगबग साड़े तीन महिने में आपकी फसल खतम हो ज सकते हैं अप जुलाई अगस्त मर अकटूबर से दूसरी ले सकते हैं नौवंबर दिसमबर जणवरी और जनवरी से फिर एक और फसल आप ले सकते हैं अप फरवरी करते हैं और प्लक ट्रे से तयार किये हुए पौधे जब दो पत्तिके हो जाते हैं उस समय हम उनको रोपित करते हैं और इसकी जो लगाने का दूरी होती है तो पौधे के पौधे की दूरी लगबग 30 cm रखते हैं क्योंकि आपकी drip की जो वो होता है आउटलेट होता है उस पे 30 cm या 60 cm का होता है तो जो खीरा है वो 30 cm पर लगाते हैं पौधे से पौधे के दूरी और जो line से line की दूरी होती है वो करीब जो है 70 cm के आसपास रहती है तो इस तरह आप इस फसल को रोपित कर सकते हैं और प्रति कर सकते हैं और पहली तुडाई जो है वो लगाने के 55 बाद में प्रारंब हो जाती है तो 35 दिनके बाद आप इसकी तुडाई कर सकते हैं और इस तरह से यह ए-एक बहुत ही ज्यादा फायदा देने वाली फसल है जो कि हम तीन बार साल में ले सकते हैं हमारे जो पब्लिक सेक्टर है उसमें भी हमारती अनुशंधान सांसान पूसा नई दिल्ली द्वारा पूसा पार्थेनोकार्पिक 6 एक प्रजाती विक्सित की गई है जो एक बहुत अच्छी किश्म है उसको नहीं होती है क्योंकि संदक्षित संदचनाओं के अंदर जो परागर्ण में सहायक कीट होते हैं वो उपलद नहीं होते हैं जो लागत और कमाई का अनुपात होता है अगर आप उसको देखें तो चाहें वो टमाटर हो या शिमला मीज हो या चेरी टमाटर है तो उन सबसे ज्यादा हमें खीरे में मिलता है और इसमें हम जब एक रुपिया खर्च करते हैं तो लगबग उसकी जगे पर हमें साड़े तीन रुपे के आसपास जो है वो आमदनी होती है तो आपकी जो तीन गुने से ज्यादा आपकी जो इसका जो कास्ट वेंफिट रेशियो है या जादनी खर्च का जो अनुपात होता है वो लगबग तीन गुने से ज्यादा का आता है तो इसी विए कहा जाता है कि यह सबसे ज्यादा फायदा देने वाली संड़क्षी छेत्र की फसल है और इसको आप देखें पूरे भारत वर्स में लगबग हर जगे की शान पैदा कर करती है